हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि गर्मियों में पशुओं को B complex and liver extract salt का जो इंजेक्शन आता है वह इंजेक्शन लगाना सही है या गलत। बहुत इस तरह के जो वेटरनरियन है इस तरह के कमेंट्स करते हैं कि सर गर्मियों में BCOMPLEXLiverExtractinjection लगाना सही है या नहीं, क्योंकि गर्मियों में पशुओं का वैसे भी टेम्परेचर रहता है। तो देखो इसके बारे में लगाना है या लगाएंगे तो कैसे लगाएंगे, किस स्थिति में नहीं लगाएंगे, इसके बारे में आज आपको बताया जाएगा। जो इस चैनल पर अभी नहीं जुड़े तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और ऑल वाला ऑप्शन दबाएं, क्योंकि आपको पता है कि इस चैनल पर भी आपको शॉर्ट में सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो B complex and liver extract जैसे उदाहरण के तौर पर आपको बताऊं, जिस तरह से Belamyal/B injection आता है जिसके अंदर साल्ट है B complex liver extract with vitamin B बारह। इसी के साथ बहुत इस तरह की कंपनियां बनाती हैं, एल एम बी के अंदर हर तरह की कंपनी है जो ये Belamyal/B साल्ट के जो इंजेक्शन है उसी के साल्ट का अदर कंपनियां भी इंजेक्शन बनाती हैं। लेकिन ये इंजेक्शन यदि जैसे गर्मियां पड़ रही हैं, गर्मियों में यदि आपका पशु खाना पीना नहीं कर रहा है, जुगाली नहीं कर रहा है, सुस्त है, एक दो डिग्री टेम्परेचर बढ़ा हुआ है, जैसे एक सौ एक है उसमें एक सौ दो, एक सौ तीन तक है, तो आप इस इंजेक्शन का प्रयोग उन पशुओं में ज़रूर करवाएं, क्योंकि ये पशुओं की बहुत ज़्यादा दिक्कत यदि पशुओं में लीवर से संबंधित, इंडाइजेशन से संबंधित गर्मियों में देखने को मिलती है, तो आप ये इंजेक्शन जो Liver Extract का इंजेक्शन है उन पशुओं में लगा करके अच्छा रिजल्ट पा सकते हैं। अदर यदि पशु जैसे प्रोटोजोआ जनित रोग में हो गया है तो उसका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो गया है, तो उस स्थिति में इस इंजेक्शन का अवॉइड नहीं करना चाहिए। हालांकि कई इस तरह की बीमारी होती है उसमें जो आपके वेटरनेरियन है वह अच्छा डायग्नोसिस करते हैं, पता है कि इस स्थिति में उसको Liver Extract देना होता है, तो उस स्थिति में ये इंजेक्शन लगाया भी जाता है। कई बार यदि पशुओं का जो टेम्परेचर बढ़ जाए तो उस स्थिति में, लेकिन वही प्रैक्टिशनर या जो वेटरनेरियन लगाते हैं जिन्हें प्रॉपर नॉलेज होता है, जिनका डायग्नोसिस सही होता है कि इस स्थिति में इसको Liver Extract injection लगाना ज़रूरी है, अन्यथा ये इंजेक्शन उस स्थिति में लगाया नहीं जाता है। और ये इंजेक्शन जब भी यदि पशु में इंडाइजेशन से संबंधित कोई भी दिक्कत हो जाती है, पशु में मेटाबॉलिज्म से संबंधित कोई भी दिक्कत हो जाती है, या पशु खाना पीना जुगाली नहीं करता है, जो गर्मियों में इस तरह की दिक्कत पशु में देखने को मिल रही है, या पशु जिस तरह से खाना पीना कम, प्यास कम लग रही है, तो उस स्थिति में भी ये इंजेक्शन पशुओं को लगाया जाता है लगातार दो से तीन चार दिन तक। और इस इंजेक्शन के बारे में पूरी जानकारी लेनी है तो इसी चैनल पर भी वीडियो बनी हुई है कि इंजेक्शन अन्य बीमारियों में क्या काम करता है। लेकिन यदि आप इस इंजेक्शन का प्रयोग गर्मियों में लगाना सही है, लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। बट यदि प्रोटोजोआ जनित रोग है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा ही है, तो उस स्थिति में इस इंजेक्शन को नहीं लगाना चाहिए, यही है। और यदि आप जो इस तरह की बीमारियां हैं जो इंडाइजेशन से संबंधित, इसमें आप लगातार इस इंजेक्शन का प्रयोग दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन कंटिन्यूटी पशु में प्रयोग करवा सकते हैं। छोटे से लेकर के बड़े पशु में, चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो या दूध देने वाला पशु, सभी के लिए इंजेक्शन सेफ रहता है। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक है या वेटरनरी है उनके साथ शेयर करें। ये नॉलेज लगी है तो नीचे जाके कमेंट में लिखें। इसी तरह की यदि आपको कोई भी वीडियो चाहिए तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।